So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए मई मंथ की मंथली रीडिंग लेकर आ गई हूँ। आज गाइस आपके लिए मैं कर्क राशि वालों के लिए कैसा रहेगा ये मई मंथ, आज हम यही देखेंगे। Okay, means Cancer sign, okay, Cancer zodiac sign के लिए मई मंथ कैसा रहेगा। सो, आज हम इसी टॉपिक के ऊपर रीडिंग करेंगे। सो गाइस, सबसे पहले तो यहाँ पे आएगा starting of the month, then mid of the month and then end of the month की एनर्जीज आएंगी। ओके, सो गाइस स्टार्ट कर लेते हैं रीडिंग को आपकी। एंड उससे पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करना, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। सॉरी, टाइम स्टैम्प बोल रही हूँ, डिस्क्रिप्शन में ही होगा। ओके, एंड अपने सन, मून, राइजिंग और नॉर्थ नोड, ये चार साइन ज़रूर देखना गाइस। बाकी फोर फाइव साइंस मैं अपलोड कर चुकी हूँ, है ना। डेली इवनिंग में आ रही है बट कल मैं नहीं डाल पाई, कल ही आ जाता ये zodiac sign. तो स्टार्टिंग ऑफ द मंथ का कैसा रहेगा आपका? नाइट ऑफ कप्स है यहाँ पे एंड then है वर्ल्ड कार्ड आपके लिए। मिड ऑफ द मंथ की एनर्जीज क्या है आपके लिए? यहाँ पे पेज ऑफ कप्स की एनर्जीज, ओके ग्रेट। एंड और क्या एनर्जीज आना चाहते हैं यहाँ पे मिड ऑफ द मंथ के लिए? Nine of pentacles, okay great. And end of the month guys आपके लिए कैसा रहेगा ये देख लेते हैं हम। ओके, सो दो कार्ड्स आ चुके हैं आपके लिए एंड ऑफ द मंथ के लिए। सो यहाँ पे queen of wands and two of wands की energies. So bottom of deck guys यहाँ पे है आपके लिए क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स और मिडिल एनर्जीज क्या है यहाँ पे? King, oh my god, wow. So kark rashi वालों यहाँ पे आपके लिए कपल आ चुका है, किंग ऑफ स्वॉर्ड्स और क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स। सो यहाँ पे इसको हाइड कर देती हूँ, वैसे तो नहीं हाइड करती मैं, इतना ज़्यादा मेरे को इशू नहीं है, मतलब ज़्यादातर मैंने देखा है टैरो रीडर्स को वो ऐसे हाइड करते हैं, I don't know why but it's okay, है ना। जब आपको पता है ये टैरो कार्ड्स हैं, आपको भी पता है, है ना। So it's just a normal picture, okay. So anyways यहाँ पे गाइज आपका स्टार्टिंग ऑफ द मंथ कैसा रहेगा? सबसे पहले तो knight of cups and also the world card आया है यहाँ पे। Okay, starting of the month में मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कोई ऑफर आते हुए दिख रही है लॉन्ग डिस्टेंस से, ठीक है, चाहे ये रिलेशनशिप के लिए ऑफर है, चाहे ये career के लिए ऑफर है कर्क राशि। ओके, सो आपके लिए लॉन्ग डिस्टेंस से कोई ना कोई ऑफर आते हुए दिख रही है, दूर से, ठीक है, मतलब फॉरेन से भी हो सकती है, कोई फॉरेन कंपनी आपको हायर करने के लिए बोल रही है, या आप फॉरेन चले गए हो तो वहाँ आपकी तरफ कोई ऑफर आ रही है, ये love love ऑफर भी हो सकते हैं, ठीक है।
सो, कोई ना कोई पर्सन हो सकते हैं वाटर साइन के, Cancer scorpio पाइसेस राशि के, जो फॉरेन कंट्री में रहते हैं एंड यहाँ पे आप इंडिया में हो तो आप ऑफ कोर्स आपकी बातचीत होना स्टार्ट हो गई तो आपकी तरफ ऑफर उनकी तरफ से ही आई marriage के लिए या वैसे ही रिलेशनशिप के लिए, या गाइस आप फॉरेन में रहते हो तो आपको वहीं पे कोई पार्टनर मिल गई, ऐसे कुछ एनर्जीज हैं रिलेशनशिप और लव लाइफ या फिर बट ऑल्सो ये भी दिख रहा है कोई ना कोई इमोशनली आपकी तरफ आ रहा है, ठीक है, इमोशनली आपके लिए अवेलेबल होने वाला है आने वाले समय में, ओके, कोई ऑफर आ सकती है आपकी तरफ। एंड आपके लिए जो राशियां इंपॉर्टेंट हैं स्टार्टिंग ऑफ द मंथ के लिए वो है Cancer scorpio पाइसेस या फिर Leo Taurus and Cancer scorpio, और ऑल्सो गाइज आपके लिए सेजिटेरियस और एक्वेरियस Capricorn राशियां भी इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। बाकी यहाँ पे मिड ऑफ द मंथ कैसा रहेगा आपके लिए? सो, यहाँ पे पेज ऑफ कप्स और नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज हैं। सो, ये शो करती हैं आपकी लाइफ में फाइनेंशियल अबंडेंस को। ओके, सो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे और देख पा रही हूँ एक और ऑफर आते हुए दिख रहे हैं मिड ऑफ द मंथ में, जो कि आई थिंक इमोशनल ऑफर भी हो सकती है, किसी ना किसी के तरफ से प्रपोजल हो सकता है, बट वो आपसे एज में छोटे होंगे या थोड़े से अगर एज आपसे बड़ी है या आपकी जितनी है, बट उनकी जो हरकतें होंगी वो थोड़ी सी इमेच्योर होंगी, ठीक है, थोड़ा चाइल्ड लाइक नेचर होगा। एंड यहाँ पे यही चीज़ दिख रही होगा ना, बच्चों की तरह सिचुएशन यहाँ पे दिख रही है, बट बच्चे नहीं होंगे, बट यस बच्चों जैसा बिहेवियर हो सकता है। ओके, सो सो यहाँ पे और एक एनर्जीज है नाइन ऑफ पेंटिकल्स की। सो ये शो करता है आपकी लाइफ में गाइस कि, अ, आप लोग कहीं ना कहीं गाइस फाइनेंशियली बहुत अबंडेंट फील करने वाले हो, बहुत ज़्यादा money वाइज कोई इशू मुझे नहीं दिख रहा है कुछ भी। यहाँ पे पैसा आपकी तरफ खुद ब खुद आ रहा है, इक्वल गिव एंड टेक यहाँ पे दिख रहा है, इक्वल गिव एंड टेक आप लोग करते हुए दिख रहे हो। एंड ऑल्सो यहाँ पे बिजनेस की भी यहाँ पे बातचीत हो रही है, बिजनेस डीलिंग्स, बिजनेस आपके लिए दिख रहा है यहाँ पे। ओके, आपके बिजनेस में भी ग्रोथ दिख रही है मुझे यहाँ पे। ओके, एंड आप ऐसा फील करने वाले हो कि अब आप इंडिपेंडेंट हो, आपको कोई इशू नहीं है money का, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको दिखने वाली है मिड ऑफ द मंथ में। अब एंड ऑफ द मंथ आपके लिए कैसा रहेगा कर्क राशि, Cancer sign? यहाँ पे है queen of wands and two of wands. So ये शो करता है आपके लिए वेटिंग पीरियड को। ओके, कहीं ना कहीं आपके लिए कुछ वेटिंग पीरियड चल रहा था वो ख़त्म हो सकता है, या फिर अभी भी आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है उस चीज़ के लिए एंड ऑफ द मंथ में भी। एंड कहीं ना कहीं इस जो मंथ का एंड है ना, उसमें मई मंथ के एंड में आपको आप बहुत अट्रैक्टिव होते हुए दिख रहे हो, आप लोगों को अट्रैक्ट करो, या आप पहले से ही ऐसे हो या आने वाले जे ये जो last of the end of the month है ना, मई मंथ, सो ये आपको बहुत अट्रैक्टिव बना देगा। I don't know why but yes, शायद आपने लाइक मेकअप वगैरह सीखा है, गर्ल हो अगर आप, आपने अपनी केयर करना स्टार्ट कर दिया, सेल्फ केयर, ऐसी कुछ एनर्जीज दिख रही हैं। या फिर आप लोगों ने कुछ ना कुछ ट्रीटमेंट करवाया है अपना, या अगर बॉय हो तो ऑफकोर्स आपने भी, ओके, सेल्फ केयर कर रहे हो आप लोग। एंड यहाँ पे जो ओवरऑल आपके लिए एनर्जीज आई है ना गाइज, ये है डिस्टेंट पार्टनर्स की। एक ही एलिमेंट के दो लोग, ठीक है, मिल रहे हैं एक साथ एंड लॉन्ग डिस्टेंस से भी हो सकते हैं आपके पार्टनर। सो यहाँ पे यही दिख रहा है guys, king queen of swords and king of swords. So ये शो करते हैं आपकी लाइफ में दोनों ही थोड़े से इगोइस्टिक हो, दोनों ही थोड़े से गुस्से वाले हो, दोनों ही थोड़े थोड़े क्लियर कट बात करना पसंद है, गाली वगैरह भी दोनों ही दे देते हो। <laughs> सो मतलब एक जैसे ही होने वाले हो, या आप मैनिफेस्ट कर रहे हो ऐसे पर्सन को तो आपको ज़रूर मिलेंगे इस मंथ में ये ऐसे पर्सन, ओके। एंड अच्छे एनर्जीज दिख रहे हैं, दोनों ही क्लियर कट बात करना पसंद करते हैं, ठीक है, दोनों ही जो मन में है वो जो मन में है वो ही मुंह पे है, ठीक है, ऐसी एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। सो, आपके लिए overall Gemini, Libra, Aquarius sign की इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। एंड ऑफ द मंथ के लिए आपके लिए राशियाँ हो सकते हैं इंपॉर्टेंट, Aries, लियो, सजिटेरियस, ओके। सो यहाँ से अब आपके लिए देख लेती हूँ आपकी एनर्जीज क्या रहने वाली हैं इस फुल मंथ में। तीन कार्ड देखूंगी स्टार्टिंग ऑफ द मंथ के लिए, मिड ऑफ द मंथ के लिए एंड एंड ऑफ द मंथ के लिए। एंड ऑल्सो लाइक कर दो गाइस इस रीडिंग को, ओके, एंड शेयर कर दो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ सो that वो भी देख पाए, है ना। एक okay, wait a minute. So starting of the month आपके लिए कैसा रहने वाला है गाइस, ये देख लेते हैं हम। मिड ऑफ द मंथ आपके लिए कैसा रहेगा Cancer sign, end of the month आपके लिए कैसा रहेगा guys, okay. Okay, so bottom of deck क्या है आपके लिए? द वर्ल्ड कार्ड, कहीं ना कहीं लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल भी यहाँ पे दिख रहा है मुझे आपके लिए, okay. And also starting of the month थोड़ा सा आपको रेस्ट करने के लिए कहा जाए, रेस्ट एंड रिजुविनेट करो, डोंट वरी, ओके। अच्छी एनर्जीज दिख रही हैं स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में, थोड़ा रिलैक्स करो, बहुत सारे साइकिल्स आपने कंप्लीट किए हैं एंड अब रिलैक्सेशन का टाइम है, ओके। 29 नंबर और 11 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, okay. So mid of the month आपके लिए टेम्पल पाथ है, कहीं ना कहीं किसी मंदिर में, ट्रेडिशनल मंदिर पे आप जाते हुए दिख रहे हो, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा धार्मिक होते हुए दिख रहे हो, स्पिरिचुअल होते हुए दिख रहे हो, अध्यात्म, अध्यात्म की तरफ आपकी रुचि बढ़ सकती है, okay. And end of the month में आपके लिए है फोर चक्रा आर्केंजल रेफियाल, ओके। सो ये शो करता है आपकी लाइफ में आपका हार्ट चक्रा हील होता हुआ दिख रहा है, आपका हार्ट चक्रा गाइज यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ओपनिंग, ओपन होता हुआ दिख रहा है, आपका हार्ट चक्रा खुलता हुआ दिख रहा है, ठीक है, आपका दिल ओपन हो रहा है, मतलब कैसे आपके लिए यहाँ पे है एनर्जीज कि आप बहुत लविंग केयरिंग बनते हुए दिख रहे हो। आपके लिए 12 number, 38 number, 11 number, 29 number, 11 number, also 19 number या फिर 10 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। ऑल्सो 1111 आपको इस मंथ में बहुत ज़्यादा दिख सकता है एंजल नंबर। सो इसका मीनिंग तो यही होगा कि आपकी लाइफ में बैलेंस आता हुआ दिख रहा है। अगर आप बैलेंस की तलाश में हो, आपकी मैनिफेस्टेशंस फुलफिल हो रही है, जो भी आपने ब्लेसिंग्स मांगी थी वो पूरी होते हुए दिख रही हैं। सो यहाँ पे एंड में देख लेते हैं आपके लिए और क्या एनर्जीज आपको देना चाहते हैं यूनिवर्स, क्या बताना चाहते हैं आपको। ओके, Om Namah Shivay, Har Har Mahadev. सो kark rashi के लिए कैसा रहेगा ये मंथ? एंड गाइज ऑल्सो अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर देना। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है एंड या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। एंड ऑल्सो अगर आपको क्रिस्टल्स बाय करने हैं तो भी आप वहीं पे मुझे मैसेज कर देना। सो यहाँ पे है mother earth Gaia. So earth connections create करते हुए दिख रहे हो आप लोग यहाँ पे। Be mindful of the planet. So guys planet अपने, अपना प्लानट है ना ये, अपनी अर्थ है ये, तो गंदगी मत फैलाओ, अच्छे से रहो यहाँ पे। जैसे गंगा को क्लीन करो, कर रहे हैं लोग, ठीक है, बहुत सारी लाइक एनजीओस हैं जो क्लीन करने में आगे आ रहे हैं। सो आप भी ऐसे ही हेल्प कर सकते हो आने वाले टाइम में। शायद आप लोग आ, कहीं फॉरेन जाकर या ऐसी कुछ चीज़ें लाइक फॉरेन से पैसा लेकर, ठीक है, डोनेशंस लेकर आप ये सब काम स्टार्ट करो। Come back to earth, stay grounded, ऐसी एनर्जीज मुझे फील हो रही हैं। And bottom of deck guys Odin आए हैं, आपकी थर्ड आई चक्रा ओपन होता हुआ दिख रहे होगे, बहुत आप लोग इंट्यूटिव होते हुए दिख रहे हो। See truth for what it is की एनर्जीज हैं एंड फॉलो करिए अपनी इंट्यूशन को, जो भी आपकी इंट्यूशन बोल रही है उसको फॉलो करें एंड वही करो। ओके सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, just like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone, bye.